कि अधिन मैं बात करूंगा थोड़ा एकनॉमिकल कंट्रोल की यानि आर्थिक समस्याओं की और आर्थिक वज़ों की जैसे कि हम जानते हैं अच्छी तरीके से कि अपना समाज जैसे अभी आपनी कहा कि उनके पास एकनॉमिकल पावर है यानि आशिप है पूंजी बती हैं पत परिशान होना पड़ता है आप इतना बड़ा फिल्म सेटप लेने के बाद में परिशान हो रहें कितने साल होगे सर आपको इस अपर करते करते हैं यह जो मैंने फूल टाइम जो समाज का काम पहले भी था लेकिन पहले होता था इंडिविजल को रिलेशन में किस साथ को रखाऊंगा भी लाइव वीडियो पर और मैं सर यह जानना चाहता हूं इस पूरे समस्याओं की हल क्या है जिस से आप और हम गुजर रहें हैं सर इस समस्याओं का हल देखे इस समस्याओं का जो हल है जिस तरह से बाबा साब और साब काशी राम पे बैक टू सोसाइटी की बात करते थे अब तक जो लोगों ने बाबा साब के समिधान से फायदा उठा करके सरकारी नौकरी में गए या इंडियस्टेल प्लोट में भी रिजर्वेशन मिला फ का फायदा लोगों ने लिया है लेकिन उन में से कोई पे बैक टू या कोई IPS बन गए आईएस बन गए बैक टू सोसाइटी नहीं करते हैं कोई हमारे जैसा कोई अगर आदमी कुछ सफर कर गया इस वज़े से तो उसमें वो सपोर्ट नहीं करते हैं एक तो यह बड़ा पूजार बोलता हूं इसको वो तो बेच दिया तो एक तो सवाल यहां पर है कि हम हिंदू क्यों बने हुए हभी तक जो हमारे बहुजन समाज के लोग है हम पूजा कर रहे हम पाखंट पर ढो रहे हम देवताओं की पूजा कर रहे हैं फिर भी हमारी एकॉनोमिकल कंडिशन तो नहीं सुधर रही तो हमको पहले तो उस अंदिश्वास से बहार निकल करके और अभी एक कमर कसनी पड़ेगी कि हमको प्राइवेट सेक्टर के लिए हमको तयार होना पड़ेगा चाहब वो टेक्निकल स्किल्स हो मैं सो मैनी टाइम्स अनॉंस ओन माई चैनल कि कोई भी समास का आदमी या कोई लड़की या कोई लड़का यूथ या यंग एज, ओल्ड एज, चाल्ड एज, सब एज के लिए यहां पर मोका है मैंने कितने वार अनॉंस किया कि मैं अपने यहां पर कैमरा फिरी सिखा सकता हूँ मैं एडिटिंग फिरी सिखा सकता हूँ एडिटिंग का एक दिन का जो नया एडिटर है उसका भी डेड़ सो रुपे घंटे से ले करके और जो एक्स्परियेंस ओल्डर हो जाता तो आट सो हजार रुपे घंटे तक का पैसा मिलता है कैमरा मैन स्टार्टिंग में पैसा नह की रेट आज की रेट में दिली के अंदर या सूटिंग लाइन 15 लेकिन मुझे आज तक जिसमें मैंने यह भी अनॉंस किया लेकिन खाने का खर्चा और बिजली का खर्चा जो आदमी इस फिल्ड के अंदर कुछ करना चाहता है उसको उठाना पड़ेगा तो आपने जो सॉ समाज के जो दूसरे लोग किसी और इंडस्टी में उन लोगों को भी अपने समाज का स्टाफ रखने का काम करना चाहिए और समाज के स्टाफ सीके हुए नहीं मिला है तो उसको सिखाना भी चाहिए मेरे कंपनी से लगवग 500 बहुजन समाज का आदमी आज इलेक्ट्रोनिक मेडिया के अंदर अ more film line के यंदर काम रहा है बहुजन समाज का सुरूर से आज तक 95 में कंपनी सुरू किया सुरूरस आज बहुजन समाज का स्टाफ 95 परसेंट मेरे सीटूडियो से निकला है हर बार हर साल हने 50 आदमी का स्टाफ हर साल होता था पर्माण रहता था आते रह जाते रहे, सीखते रहे, निकलते रहे, और वो मतलब लगवग आज 500 के करीब कीता दात होगी, लेकिन अफसोस इस बात का होता है कि उसके अंदर भी वो लोग भी Payback to Society में एक भी आदमी नहीं मिला, जो हमारे हैं से निकलें, जो हमारे हैं से काम कर रहे हैं, तो Payback to Society का मतलब यहीं नहीं है कि आप चैनल चला रहे हैं, आप गरीव में हैं, गौतम चला इसी को आर्थिक मदद करो, Payback to Society के बहुत सारी तरीके हो सकते हैं, आप जहां स्टेंड हो गए हैं, वहां पर आप कोसिस कीजिए कि अपने भुजन समास के लोगों को बढ़ाने का काम करेंगे, तो उसका आर्थिक स्थिती मजबूत होगा, यहीं एक तरीका है कि हमको प्राइवेट सेक्टर में जा करके अपना मुकाम मेहनत करके हासिल करना पड़ेगा, उस पर अगर आप बैठे रहेंगे, त्यारिये करते रहेंगे, लाक में दस नौकरी मिलेगा, और वहां पर पां अपने अपनी कभी फिल्म प्रोडक्शन में अपनी कोई फिल्म बनानी कोशिश करी है, हाँ, मैंने एक तो बाबा साथ भीम राव अमेटकर के उपर गाना बनाया, जैभीम सौंग के नाम से, और गाने में कई लाग का खर्चा किया, लेकिन अपसोस इस बात का है, कि वो मे यहां जाए साथ महीने में, कितने लोगों ने देखा है, साथ महीने में 66 था होजा ही, अजया सबसाक। जब मैं घर ढूंडने गया, तो मेरा एक कंडिशन डीलर को बता दिया था पहले, कि मेरे मैं बुद्धिस्ट हूँ, बाबा साब भीम राव मेटकर का फूलर हूँ, ये दोनों स्टेचों मेरे डाइंग रूम में लगती हैं, तो इसी को जब मैं ये बात बोलता था, तो सामन से तो मना नहीं कर रहा है, हम साम को देखके हैं, हाँ जी आपका ला आजाएगा, अपने बच्चों को दिखा लिजे, फैमिली को दिखा लिजे, और जब हम ये बात दिस्टूं, तो हमको रूम देने से, फ्लैट देने से मना कर देता है, ये रियल हिस्टोरी है, मेरे पातिवाद कैसे काम कर रहा है, उससे हम कैसे बाहर आ सकते हैं, वो भी देखा है उसके इंदर, उसको भी मात्र, साड़े चार हियार लोगों ने देखा अभी तक चैनल पर, ये अभी रिलीज किया, ये भी चार-पांच, दो-तीन महीना हुआ हो, अच्छा, दो-तीन महीने म जिसमें मैं भी अपना आपको साब, उस पर भी मेरा सवाल है, उस पर मुझे बहुत गुसा है, और बहुत प्रॉलम है, जो मैंने आपको ओफलाइन भी बताया, मैंने ऐसे-एसे केस दिये हैं, कई बहुजन के बड़े चैनल्स को नाम लेना ठीक नहीं है, नहीं तो रोवर आज जो आप देख रहे हैं, आज जो पर्शप्शन है, जब आप कोई मिटिंग बुलाते हैं, तो वह लोग आने को त्यार नहीं है, क्योंकि जितने भी अभी तक लीडर्सिप रही है, जो लोग इस तरह से रहे, उन्होंने संक्तन बना करके, और पैसा और धन इकटा करके अपने घर बंगले मजबूत किये, बनाए, सुरक्षा का अंजाम किया, बड़ी गाडियों का, उसके बाद समाज को छोड़ दिया, कुल मिला करके आपको यह लगता है, कि समाज को कही ना कहीं से, मतलब जो है, क्यों नहीं सपोर्ट कर रहा समाज इस तरीके से, बाबा नहीं सबने संग्धन करके, नहीं तो मैं दावा चेलेंज के साथ बोल रहा हूं, एक नेता के घर चलिये, और उसका दिखाई है, उसका कोठी बंगला बनाया है, मैं दावे के साथ इस बात को बोल रहा हूं, और यहां पर मेरा अहलत देखी आकर कि, जो आदमी फिलाइट स चलता था हर जगे जो आदमी फाइव स्टार सेवन स्टार जिसमें अमेरिका का राश्पती रुखता जाकर के मौरे से वहां रुखता था आज वो इस घर से अपने स्टूडियो से कहीं बाहर निकलने के लिए उस पर खर्चे तक के लिए पैसे नहीं है तो यहां समाज को भी सोचने की जोरत है कि उन लोगों को ऐसे लोगों को प्रमोट करना चाहिए ऐसे लोगों को साथ खड़े होना चाहिए जो वाकई में इमानदारी से समाज के लिए काम कर रहे हैं जिसमें मुझे अभी तक मेरे साथ कोई बहुत बड़ा किसी का साथ नहीं दीखता है कुछ लोगा है जो कभी-कभी मदद भी करते हैं इसका जो समस्य हजी इतनी सारी समस्य आप और हम जहेल रहे हैं आपने बताया है दिल्ली में जो एक्ट्रो और यह विचार बिल्कुल सेम मिल रहे हैं मैं भी कई बर सोशल मीडिया पर बोलता भी हूं और लिखता भी हूं कि डिल्ली में जो एक्ट्रो सिटी है वो डिरेक्ट नहीं है इंडिरेक्ट है इसको लिए बहुत सारी हम दूसरे को तो बड़ा दोस्त दे रहे हैं अब जो ह से बहुजन समाज का काम कर रहे हैं संक्टन बना रहे हैं एक यूटूब चैनल वाला पहुंच गया उस पर दो लाइन बड़ी खतरनाक सी बोली वाइरल हो गई और वो कही लाग लोगों ने देख लिया हो गया बहुजन समाज के तो वह बात तो करते हैं जैसे उनका एक ब मज़िद पर भी पूछ लिया तो मज़िद के जब आपको गोल कर गए तो भाई आप एक ही चीज पर टेक आप वकील हो तो उसका जवाब दीजिए आप वह वीडियो बड़ा भाइरल हुआ लेकिन वह कितना के इस लड़ते हैं समाज के यह प्रक्तिकल में जब आप काम कर लगते हैं तब आपको पता लगता है कि उसमाज की बात को कितना उठाते हैं जय भीम जय भारत जय समिधान नमो बुद्धाय मैं अमेटकर नेशन से गौतम रखना हेलो फ्रेंट्स वेलगं टू अमेटकर नेशन अमेटकर नेशन पर आपका स्वागत है बहुजन समाज औ महिलाओं पर अत्याचार होने पर हम दिलाएंगे नियाय और दिखाएंगे बहुजन महापुरसों का तिहास और पढ़ाएंगे आपको बावा सहय भीम राव अमेटकर द्वारा लिखा हुआ भारत का समिधान हमारे चैनल अमेटकर नेशन लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जैबीन, जै समिधान, जै भारत, अमा पुद्धाय, धन्यवादा लोगों तक पहुचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग परदान करें ताकि हम अपनी चैनल के मात्यम से देश की देश में सम्ता, बंधुता, एकता और सम्वेधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचा सकें आप अपनी साहता राशी नीचे दीखे खाते में जमा करा सकते हैं खाता धारत गौतम रतना खाता संख्या 3169-5768-651 IFSC Code SBIN 0060336 Bank भारती स्क्रीट बैंक आप हमारे बैंक खाते का विबरन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं गते में घॉतने के में अपका स्वागत करते हो अप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना केरियर बना सकते हैं SPNER एड़ेटर से पोडूटीसर एक्टर एक्टरस ऑड़ेचर और ऑडिटधर सिनीमाट्रोफर आंपको फिल्म से अपने हमारे कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर 981 0085714 और 851 005714 हमारे वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं www.filmserviceindia.com और हमें मेल भी कर सकते हैं गौतम films production at the rate gmail.com पर भन्ने बाइबाद